इस वीडियो में हम आपको Visual Studio Code download और इंस्टॉल करके दिखाएंगे। इसके अलावा Visual Studio Code के अंदर सी और C plus plus का प्रोग्राम कैसे बनाते हैं, कैसे रन होगा, इन सभी चीज़ों को भी हम आपको डिटेल में डिस्कस करके बताएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम अपना गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन कर रहे हैं Visual Studio Code को डाउनलोड करने के लिए। तो यहाँ पे आपको लिखना है Visual Studio Code download. इतना लिखने के बाद जब आप एंटर प्रेस करेंगे तो फर्स्ट नंबर पे जो लिंक दिख रहा है, इसी लिंक का यूज़ करके हम डाउनलोड करेंगे। ये लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से डायरेक्टली डाउनलोड कर सकेंगे। हम विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए करेंगे तो यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो हमारा डाउनलोडिंग आप नीचे साइड में यहाँ पे देखिए स्टार्ट हो चुका है। कंट्रोल जे प्रेस करके हम आपको दिखाते हैं सेवेंटी सिक्स एम बी इसका टोटल साइज है। तो ये काफ़ी ज़्यादा टाइम लेगा, तो अभी हम इसे कैंसिल करते हैं क्योंकि मैंने पहले ही डाउनलोड कर रखा है। जब डाउनलोड हो जाएगा तो शो इन फोल्डर का ऑप्शन यहाँ पे शो होगा, तो इस पर क्लिक करिएगा तो आप इसके सेटअप ई एक्सी फाइल के पास आ जाएंगे। आप चाहें तो डाउनलोड्स वाले सेक्शन में जाएंगे तो यहाँ पे भी आपको वो मिलेगा। तो इस पर डबल क्लिक कर दीजिए इसको इंस्टॉल करने के लिए। लाइसेंस को एक्सेप्ट करना है आपको, अभी नेक्स्ट नेक्स्ट करते रहना है जितनी बार पूछेगा। क्रिएट डेस्कटॉप आइकन पर टिक करेंगे हम और नेक्स्ट करेंगे और इंस्टॉल। तो आप देखो अभी हमारा ये Visual Studio Code का इंस्टॉलिंग प्रोसेस स्टार्ट हो गया है। थोड़ा ही टाइम में ये इंस्टॉल हो जाएगा, पाँच से दस सेकेंड लेगा। जब इंस्टॉल होगा तो ये वाला Visual Studio Code का जो आइकन है यहाँ पे डेस्कटॉप में दिखेगा, ठीक है, ये शो करेगा क्योंकि वहाँ पे हमने चेक कर दिया था। इंस्टॉल होने के बाद सी लैंग्वेज का प्रोग्राम बना के दिखाएंगे Visual Studio Code में कैसे बनाते हैं, ठीक है। तो देखो ये डेस्कटॉप आइकन आ चुका है, अभी फिनिश करेंगे। तो पहली बार मैंने अपने सिस्टम में इसे इंस्टॉल किया है, आपके सामने इंस्टॉल किया है, तो ये अपने आप ओपन होगा। तो इस तरह से ये वेलकम विंडो खुलेगा, इसका ओपन हो चुका है। अभी ये ओपन होने के बाद हमें करना क्या है, सबसे पहले इस एक्सटेंशन वाले ऑप्शन पे आना है और यहाँ पे सर्च बार में हमें सर्च क्या करना है, हमें सर्च करना है कोड रनर, ठीक है। इतना सर्च करने के बाद आप एंटर प्रेस करेंगे। जब आप एंटर प्रेस करेंगे तो कोड रनर के यहाँ पे ऑप्शन आ चुका है, इस पर आप क्लिक करिए और इसे आपको इंस्टॉल करना है, ठीक है। इसी के हेल्प से हम कोड को रन करा पाएंगे, C, C plus plus, Java, जिसका भी कोड आप रन करना चाहें। अब मैंने इंस्टॉल कर रखा है तो मैं इंस्टॉल नहीं कर रहा हूँ, आप नहीं करे होंगे तो आप करिएगा, ठीक है। उसके बाद आपको एक और चीज़ यहाँ पे इंस्टॉल करनी है, C, C plus plus extension, ठीक है। तो इसको भी यहाँ पे सर्च करके एंटर मारिएगा। इस वाले को भी आपको क्या करना है, इंस्टॉल करना है। दोनों चीज़ों को इंस्टॉल करने के बाद अभी आपको करना क्या है, सिंपल सा अभी हमें प्रोग्राम बनाना है, ठीक है। कट करते हैं इसको, फाइल वाले ऑप्शन पे जाएंगे हम, यहाँ पे add folder to work space हम सेलेक्ट करेंगे। सबसे पहले हम एक फोल्डर ले लेते हैं जहाँ पे हम सारे प्रोग्राम्स को बनाएंगे, ठीक है। तो हम डेस्कटॉप लोकेशन पे क्या कर रहे हैं, एक फोल्डर बना रहे हैं। फोल्डर का नाम हम रख देते हैं सी लैंग्वेज।
ये फोल्डर को अभी हम सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद ऐड कर देंगे। अभी हमें क्या करना है, इस एक्सप्लोरर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे देखो सी लैंग्वेज का फोल्डर है, इस पे क्लिक करेंगे और इसके ऊपर एक आइकन है फाइल क्रिएट करने का, इस पे हम क्लिक करेंगे। तो फाइल का नेम हम दे देते हैं फर्स्ट डॉट सी, ठीक है, एक्सटेंशन डॉट सी रहेगा। तो देखो सी लैंग्वेज फोल्डर के अंदर फर्स्ट डॉट सी हमने फाइल बना लिया। अभी यहाँ पे हम कोड लिखेंगे हैज़ इंक्लूड। तो आप देखो यहाँ पे सजेशन हमें मिल रहा है। तो ये सजेशन हमें कैसे मिल रहा है, ये सजेशन हमें इसलिए मिल रहा क्योंकि हमने आपसे स्टार्टिंग में ही यहाँ पे इंस्टॉल कराया था ना C C plus plus extension, उसी की वजह से हमें यहाँ पे क्या हो रहा, सजेशन मिल रहा। हम एक वर्ड टाइप कर रहे तो हमें यहाँ पे रेफर कर रहा है, ठीक है, कि आप इसको क्लिक करिए तो आपका कोड लिखा जाएगा। तो यहाँ पे एक मैसेज दे देते हैं लर्न कोडिंग। कोड हमारा रेडी है, बस अभी क्या करना है, इसको रन करना है। तो रन करने के लिए इस वाले आइकन पे क्लिक कर देंगे, यहाँ पे बटन है, रन हो जाएगा। यहाँ पे रन का ऑप्शन है, इस पे क्लिक करके करेंगे रन हो जाएगा, या फिर राइट क्लिक करिए, यहाँ पे रन कोड पे क्लिक करिए, रन हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो GCC is not recognised as internal और एक्सटर्नल कमांड। अभी हमें क्या करना होगा, जीसीसी कंपाइलर इंस्टॉल करना होगा अपने सिस्टम में, तब जाके हम कर पाएंगे। तो कर लेते हैं, बिना उसके होगा नहीं काम, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, मिन G W G C C compiler, ठीक है, डाउनलोड। बस इतना सर्च करने के बाद हमें एंटर प्रेस करना है। तो यहाँ पे जो सेकंड नंबर पे लिंक आ रहा है, इसी लिंक का यूज़ करके हम डाउनलोड करने वाले हैं। डिस्क्रिप्शन में मैं ये लिंक भी प्रोवाइड कर रहा हूँ। इस पे हम जब क्लिक करेंगे तो सोर्स फोर्ज डॉट नेम की वेबसाइट है वो ओपन होगी, ठीक है। और यहाँ पे हम मिन G W G C C compiler download करेंगे। इसी कंपाइलर की मदद से सी सी प्लस प्लस का हमारा प्रोग्राम डाउनलोड ये रन हम कर पाएंगे, ठीक है। यहाँ पे डाउनलोड वाले बटन पे क्लिक करते हैं, ग्रीन वाले बटन पे, तो ये डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पे हमें कुछ सेकंड का टाइम देगा कि इतना सेकंड में आपका डाउनलोडिंग स्टार्ट होगा। देखो यहाँ पे your download will start shortly, तो यहाँ पे थोड़ा ही टाइम में ये स्टार्ट हो जाएगा। तो देखो five four three two one counter चालू हो गया। अभी यहाँ नीचे साइड में देखना डाउनलोडिंग स्टार्ट होगा। तो आप यहाँ पे नीचे देखिए हमारा डाउनलोडिंग स्टार्ट हो चुका है। कंट्रोल जे प्रेस करते हैं तो टोटल इसका साइज 15 एम बी है। तो इसे क्या करते हैं, कैंसिल करते हैं, क्योंकि हमने इसे भी डाउनलोड करके रखा है ताकि हमारा टाइम बचे। This PC में जाएंगे, डाउनलोड्स वाले सेक्शन में आएंगे तो यहाँ पे देखो डाउनलोड वाले सेक्शन में मिल जाएगा। आपको भी यही सेम मिलेगा। डबल क्लिक करिए इसको, इंस्टॉल, उसके बाद कंटिन्यू। तो यहाँ पे देखो अभी ये हमारा मिन G W G C C version जो कंपाइलर है वो इंस्टॉल हो रहा है, ठीक है। तो ये आपके इंटरनेट के स्पीड के ऊपर डिपेंड करता है कि ये कितना टाइम लेगा, ठीक है। तो देते हैं इसको थोड़ा सा टाइम।
बहुत सारी फाइल्स यहाँ पे डाउनलोड होंगी। जब ये 100 परसेंट हो जाएगा तो यहाँ पे कंटिन्यू का बटन इनेबल हो जाएगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है। तो अभी देखो ये मिन जी डब्ल्यू इंस्टॉलेशन मैनेजर का विंडो आ चुका है। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले मिन G W thirty two base को सेलेक्ट करना है, मार्क फॉर इंस्टॉलेशन। उसके बाद मिन G W thirty two G C C G plus plus को भी हमें क्या करना है, मार्क फॉर इंस्टॉलेशन करना है, क्योंकि हमें सी सी प्लस प्लस दोनों के प्रोग्राम बनाने हैं। और उसके बाद इंस्टॉलेशन में जाना है और यहाँ पे अप्लाई चेंजेस कर देना है। अप्लाई पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे भी 10-15 मिनट का ये टाइम लेगा। आपके इंटरनेट की स्पीड के ऊपर ये डिपेंड करेगा कि कितना टाइम यहाँ पे लगेगा, ठीक है। तो हम इसे थोड़ा सा टाइम देते हैं, उसके बाद हम क्या करेंगे, Visual Studio Code में वापस चलेंगे, अपने प्रोग्राम को रन करेंगे। जैसे ही सारी फाइल्स डाउनलोड हो जाएंगी, यहाँ पे क्लोज़ का ऑप्शन आ जाएगा, हम क्लोज़ कर देंगे और इसे बंद कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मिन जी डब्ल्यू इंस्टॉलेशन का जो आइकन है वो दिखने लगेगा आपके स्क्रीन पे। तो अभी हमें क्या करना है, पाथ सेट करना होगा थोड़ा सा। तो यहाँ पे सर्च बार में सर्च करेंगे इन्वायरमेंटल वेरिएबल, ठीक है, edit the system environmental variable, इस पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये विंडो हमारे सामने ओपन होगा। तो इन्वायरमेंट वेरिएबल पे क्लिक करना है, हमें जाना है हमें पाथ पे, उसके बाद एडिट और यहाँ पे न्यू को सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे अभी क्या करना है, दिस पीसी में जाना है जहाँ पे हमने मिन जी डब्ल्यू को इंस्टॉल किया है, जहाँ पे ये इंस्टॉल हुआ। सी ड्राइव में मिन जी डब्ल्यू फोल्डर है, बिन में जाना है, बिन तक का लिंक हमें क्या करना है, यहाँ से कॉपी करना है और अपने वहाँ वाले यहाँ पे आके पेस्ट करना है, ठीक है। हम पाथ सेट कर रहे हैं, ओके ओके, उसके बाद ओके हो गया। अभी चलते Visual Studio Code में, प्रोग्राम को करते हैं अपने सेव और इसको करते हैं हम रन। तो देखो हमने प्रोग्राम को रन किया तो यहाँ पे अभी भी सेम वही एरर बोल रहा है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, अभी इसको क्लोज करते हैं, फिर से क्या करेंगे, रीस्टार्ट करेंगे Visual Studio Code को और हम ये भी श्योर कर लेते हैं कि हमारा G C C मिन जी डब्ल्यू इंस्टॉल हुआ है कि नहीं सिस्टम में। तो यहाँ पे सी एम डी में लिखेंगे G C C hyphen hyphen version. तो यहाँ पे अगर ये मैसेज आप देख पा रहे हैं इसका मतलब इंस्टॉल हो चुका है, ठीक है। अब क्या करते हैं, हम अपने प्रोग्राम को रन करते हैं। तो हमने क्या किया, प्रोग्राम को रन कर दिया है। तो अभी देखिएगा ये हमें आउटपुट देगा, क्योंकि हमने सारी चीज़ें सेटिंग कर दी हैं, सारे कॉन्फ़िगर को हमने माना है, ठीक है। तो यहाँ पे वेट करते हैं रिजल्ट के लिए। तो देखो लर्न कोडिंग यहाँ पे प्रिंट हो चुका है गाइस। अभी यहाँ पे एक दिक्कत क्या आता है ना कि अगर आप यूज़र से इनपुट लेंगे ना, वो वाला प्रोग्राम रन नहीं करेगा। जैसे अगर हम लिखे इंट ए, ठीक है, और एक मैसेज पास करें प्रिंटफ फंक्शन में, वो क्या होगा, एंटर वैल्यू, ठीक है। हमने ये मैसेज पास किया और स्कैनएफ से अगर हम रन टाइम में इनपुट लेंगे, देखो सजेशन मिलता है Visual Studio Code का। यही एक बहुत बड़ा एडवांटेज है कि आप एक वर्ड लिखेंगे ना, आपको ये सारी चीज़ें यहाँ पे देखिए लिस्ट दिखने लगती है, तो आपको कोड काफ़ी कम टाइप करना पड़ता है। यहाँ पे क्या करेंगे, ए को हम प्रिंट कर देंगे परसेंट डी कॉमा ए, ठीक है। हमने यूज़र से इनपुट ले लिया, प्रोग्राम को करते हैं कंट्रोल एस से सेव, फिर से करते हैं रन। तो अभी यहाँ पे हमारा कोड देखिएगा रन नहीं होगा, एरर बोलेगा एक्सेस इज डिनाइड, क्योंकि ये आउटपुट सेक्शन में हम प्रोग्राम को रन कर रहे हैं तो ये केवल रीड ओनली होता है। आप यहाँ से कुछ मैसेज दे के बस उसे यहाँ पे रीड कर सकते हैं, इनपुट नहीं ले सकते। इनपुट आपको टर्मिनल में लेना होगा। फिर क्या करेंगे हम, उसके लिए क्या उपाय है, फाइल वाले ऑप्शन पे जाएंगे, प्रेफरेंसेस, सेटिंग्स, उसके बाद एक्सटेंशन में आना है, नीचे स्क्रॉल करना है, रन कोड कॉन्फ़िगरेशन, स्क्रॉल करते हुए इसके अंदर नीचे आइए, रन इन टर्मिनल को हमें क्या करना है, चेक करना है, टिक करना है। उसके बाद क्या करते हैं, सेटिंग को क्लोज करते हैं, प्रोग्राम को अपने हम करते हैं सेव। अब अगर हम इस यूज़र इनपुट वाले सिंपल से प्रोग्राम को रन करें इस बटन में क्लिक करके, तो आप देखो हमारा प्रोग्राम अभी टर्मिनल में रन हो रहा है, एंटर वैल्यू सक्सेसफुली ये रन हो चुका है। तो यहाँ पे वैल्यू इनपुट कर देते हैं 100, तो देखो ये वैल्यू प्रिंट भी हो चुका है। तो टर्मिनल में आउटपुट विंडो का फॉन्ट साइज काफ़ी छोटा है, ठीक है। तो इसको कैसे बढ़ाएंगे, फाइल ऑप्शन में जाएंगे, प्रेफरेंसेस, सेटिंग्स, उसके बाद यहाँ पे देखो फीचर्स का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे फीचर्स में क्लिक करेंगे तो टर्मिनल, ठीक है। टर्मिनल में आने के बाद स्क्रॉल करते हुए हमें बिल्कुल नीचे जाना है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखेंगे एक ऑप्शन हमें मिलेगा इंटीग्रेटेड फॉन्ट साइज। हमें क्या करना, उसी ऑप्शन पे जाके अपने फॉन्ट साइज को यहाँ पे बढ़ाना है, ठीक है। हम कर देते हैं इसको 25, हमने साइज बढ़ा दिया। अब चलते हैं प्रोग्राम को अपने रन करने, फिर से राइट क्लिक करेंगे रन कोड, ठीक है। तो देखो इसका साइज बढ़ चुका है, एंटर वैल्यू 200 इनपुट करते हैं तो रिजल्ट भी देखो 200 आ चुका है। लेकिन अगर आप साइज इस कोडिंग वाले पार्ट का बढ़ाना चाहते हैं, इसका साइज इंक्रीज करना चाहते हैं, तब आप क्या करेंगे, फिर से आप फाइल वाले ऑप्शन पे जाएंगे, प्रेफरेंसेस, सेटिंग्स। अभी आपको कहाँ जाना है, अभी आपको एक्सटेंशन में क्लिक करना है और नीचे स्क्रॉल करके आना है run code configuration, I am sorry, ठीक है, इस पे नहीं आना है, आपको टेक्स्ट एडिटर वाले ऑप्शन पे जाना है और यहाँ पे फॉन्ट मिलेगा आपको, फॉन्ट का ऑप्शन, यहाँ पे साइज इंक्रीज करिए।
फोर्टी कर देते हैं अभी। तो आप देखो कोड का साइज और भी ज़्यादा इंक्रीज़ हो चुका है। तो हमने जो दो एक्सटेंशन आपसे इंस्टॉल करवाए थे, सबसे पहला था हमारा C C plus plus extension, मतलब सी सी प्लस प्लस का प्रोग्राम हम बनाएंगे तो हमें सजेशन चाहिए, सजेशन के लिए ये काम करता है। और हमने क्या इंस्टॉल किया था, हमने इंस्टॉल किया था कोड रनर। अगर हम कोड रनर इंस्टॉल नहीं करेंगे तो ये जो रन करने का ऑप्शन मिलता है, ये बटन ये नहीं मिलेगा। राइट क्लिक करने से रन कोड का ऑप्शन यहाँ पे नहीं आएगा, तो कोड आप रन नहीं कर पाएंगे। तो इस तरह से आप Visual Studio Code के अंदर सिंपल सा सी लैंग्वेज का, सी प्लस प्लस का कोई भी प्रोग्राम बना सकते हैं सिंपल तरीके से। वीडियो पसंद आया हो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर दीजिए।